हेलो बच्चों, क्या हाल चाल, आप सभी का स्वागत है हमारे youtube channel smithchemistrybala में। और भाई अब तक हमने फैमिली डिस्कस कर रहे हैं और फैमिली में हमने पहले रेनेनकुलेसी फैमिली पढ़ लिया है, फिर उसके बाद में आ, आ, Rosaceae family डिस्कस कर लिया है और आज हम डिस्कस करेंगे Rutaceae family. अब भाई Rutaceae family किसके अंतर्गत आती है, कौन-कौन से पुष्प आते हैं, कौन-कौन से पौधे आते हैं, सॉरी पुष्प नहीं, कौन-कौन से पौधे आते हैं और उनका क्या-क्या उपयोग होता है, वो थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। देखो भाई Rutaceae family जो है वो संतरे, नींबू, ठीक है, और तुम्हारा जो बेलुआ होता है ना, बेलुआ, आपने वो कहावत सुनी है ना, बेल पका तो कौए के बाप का क्या, मतलब उसका कौआ चाहे कितनी भी खोट मारता रहे बेल को खा ही नहीं सकता। तो और मौसमी जो है उसी के अंतर्गत आती है, कौन से, Rutaceae family. चलिए भाई ये जो है B.Sc सेकेंड ईयर के लिए most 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 important topic रहता है Rutaceae family. तो Family Rutaceae, Rutaceae में सबसे पहले हम क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे। क्लासिफिकेशन में फाइलम, फाइलम होता है एंजियोस्पर्म। एंजियोस्पर्म का अर्थ होता है कि वे पौधे जो अपना जनन लैंगिक, लैंगिक जनन द्वारा अपना आ, लैंगिक जनन करते हैं, लैंगिक जनन द्वारा अपने पीढ़ी एकांतरण करते हैं, यानी कि पीढ़ी को बढ़ाते हैं, वो क्या कहलाते हैं, एंजियोस्पर्म कहलाते हैं। ठीक है, वे पौधे जो अपना जनन लैंगिक जनन द्वारा करते हैं, वो जनन क्या करते हैं, लैंगिक जनन द्वारा करते हैं, वो क्या कहलाते हैं, एंजियोस्पर्म कहलाते हैं। आ, सब फाइलम होता है डाइकोटाइलेडोन। डाइकोटाइलेडोन मैंने पिछले लेक्चर में ही बता दिया है, जिसमें Rosaceae family में बता दिया और रेननकुलेसी में भी बता दिया, पर लेकिन आज हम डिस्कस करेंगे डाइकोटाइलेडोन। और डाइकोटाइलेडोन का अर्थ होता है जब किसी बीज को जब कोई बीज अंकुरित होता है तो वह उसके अंकुरित होने के टाइम पे दो बीज पत्र निकलते हैं, उसी को ही बोलते हैं डाइकोटाइलेडोन। डिवीजन लिग्नोसी, ऑर्डर रोटेल्स और Family Rutaceae. चलो भाई, अब भाई Rutaceae है, सबसे पहले आता है वितरण। वितरण का मतलब होता है ये कहां कहां पाया जाता है Rutaceae family के प्लांट। तो भाई सबसे पहले इस फैमिली में लगभग 150 वंश और 1300 जातियां हैं। ये प्लांट शीतोष्ण एवं कटिबंधीय भागों में मिलते हैं, ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल में मतलब, मतलब ठंडे प्रदेशों में ज्यादातर ये मिलते हैं, पहाड़ियों में। परंतु भारत में इस कुल के पौधे उष्णकटिबंधीय सब ट्रॉपिकल में मिलते हैं, हिमालय में पाए जाते हैं। कहां पर पाए जाते हैं? हिमालय के चोटियों पर पाए जाते हैं। ठीक है, ओके। वेजिटेटिव कैरेक्टर का मतलब क्या होता है भाई? वेजिटेटिव कैरेक्टर या कायिकीय लक्षण, हिंदी में कायिकीय लक्षण। भाई जैसे कि मेरे कुछ कायिकीय लक्षण हैं, वैसे ही आपके कुछ कायिकीय लक्षण होंगे, वैसे ही कार को देखने पर कार के कायिकीय लक्षण हैं, मोटरसाइकिल को देखने के मोटरसाइकिल के कायिकीय लक्षण हैं, उसी प्रकार से पौधे के भी कायिकीय लक्षण होते हैं, जिसमें उसमें पत्ती कैसी होती है, पेड़ में कांटे होते हैं नहीं होते हैं, पुष्प कैसा आता है, कलरफुल के होता है नहीं होता है, पुष्पों की संख्या कितनी होती है, एकल होती है दो होती है, पत्तियों की संख्या कितनी होती है, ये सभी चीज़ें क्या बताती हैं उस फैमिली के कायिकीय लक्षण।
तो भाई सबसे पहले है वेजिटेटिव कैरेक्टर। इस फैमिली के प्लांट छुप होते हैं, और कैसे होते हैं? छुप यानी कि झाड़ियां होती हैं, झाड़ियां तो आपने देखी होंगी। और कैसे होते हैं? ट्री भी होते हैं यानी कि पेड़ भी होते हैं, और हर्ब होते हैं, और हरे भरे भी होते हैं। इनके प्लांट्स में स्पाइन भी पाए जाते हैं, मतलब कांटे। क्या पाए जाते हैं? कांटे। क्या पाए जाते हैं? कांटे। <laughs> ये कांटे। चलो भाई, इस पौधे में पुष्प बहुत में आते हैं, मतलब इस पौधे में जो पुष्प की संख्या है वो बहुत ही ज्यादा होती है। देखो भाई, मैंने भी देखा है, नींबू का पौधा भी देखा है और मौसमी का भी पौधा देखा है, संतरे का पौधा नहीं देखा अभी तक, पर लेकिन इन दोनों का पौधा देखा है और उन पर पुष्प जो है असंख्य संख्या में आते हैं, असंख्य आते हैं, बहुत ज्यादा आते हैं, विकट आते हैं। अब आते हैं रूट। अब भाई एक बात सुन लो, रूट का सिस्टम यहां से होता है। जिस, जिस किसी का हम डाइकोटाइलेडोन बात करते हैं, डाइकोटाइलेडोन यानी कि जो द्विबीजपत्री होता है उसमें रूट ज्यादातर कौन सी होती है? टेप रूट होती है। कैसी होती है? टेप रूट होती है। टेप रूट सिस्टम पाया जाता है, वह द्विबीजपत्री होते हैं ज्यादातर, या द्विबीजपत्रियों में जो टेप रूट होती है वो कैसी होती है? टेप रूट होती है। सॉरी, हाँ, तो कहने का मतलब जो द्विबीजपत्री पौधे होते हैं उनमें ज्यादातर यही देखा गया है कि भाई उनमें टेप रूट सिस्टम पाया जाता है, यानी कि मूसलाधार जड़ की तरह समान पाया जाता है। जैसे कि मूले की, सरसों की जो जड़ होती है उसी प्रकार से इनकी भी जड़ होती है। स्टेम यानी कि तना, इनमें तना बुडीज पाया जाता है, बुडीज यानी कि लकड़ी वाला पाया जाता है, इरेक्ट यानी कि सीधा पाया जाता है, और ब्रांच्ड यानी कि शाखाओं में बटा हुआ होता है, और कांटेदार होता है, मतलब उसमें कांटे भी, स्पाइन भी लगे होते हैं। पत्तियां, इनमें पत्तियां कंपाउंड होती है, संयुक्त होती हैं, अभिमुख होती हैं। अभिमुख का मतलब क्या होता है? अपोजिट होती हैं। जैसे कि ये, ये स्टेम है और इसके यहां से एक पत्ती ऐसे कर निकली हुई है, दूसरी पत्ती ठीक इसी के सामने से निकली हुई होगी, तो इसको बोलते हैं अभिमुख बोलते हैं। एकांतर होती है, अल्टरनेट होती है, मतलब यहां पर ना होकर ये पत्ती यहां ना होकर यहां पर होगी, तो उसको क्या बोलते हैं? अल्टरनेट होती है। पत्तियों में प्राय ऑयली ग्लैंड यानी कि तेल की ग्रंथियां पाई जाती हैं। फ्लावर कैरेक्टर, फ्लावर कैरेक्टर यानी कि फूलों के क्या-क्या गुण होते हैं, उनके बारे में क्या-क्या लक्षण होते हैं, उनके बारे में पढ़ लेते हैं। तो फ्लावर, इनमें फ्लावर ब्रैक्टेट होता है, मतलब पत्तों के सहित होता है, ब्रैक्टिलोलेट होता है, होता है। ये प्राय बाइसेक्सुअल होते हैं, मतलब मेल और फीमेल पार्ट जो है एक ही पुष्प में पाए जाते हैं, उसी को ही बोलते हैं बाइसेक्सुअल। कभी-कभी ये यूनिसेक्सुअल मतलब ऐसे भी पाए जाते हैं कि आ, मेल पौधा, मेल पौधे, मेल पुष्प अलग होता है और फीमेल पुष्प अलग होता है। एक्टिनोमॉर्फिक का मतलब क्या होता है? जब किसी पुष्प को एक से अधिक मध्य भागों में काटते हैं, एक से अधिक मध्य भागों में काटते, कहीं से भी काट दें, तो प्रत्येक भाग एक दूसरे के क्या होता है? बराबर होता है, उसी को ही बोलते हैं एक्टिनोमॉर्फिक। पेंटामेरोस होता है और हाइपोगाइनस होता है। हाइपोगाइनस का मतलब क्या होता है कि हमारे पास में ये क्या होता है भाई? ओवरी होता है। ओवरी के जस्ट नीचे से फूल की अन्य अंग निकले हुए होते हैं, उसको ही बोलते हैं हाइपोगाइनस। और मकर ग्लैंड भी पाए जाते हैं, मकर ग्लैंड भी पाए जाते हैं। अन्य अंगों का मतलब यहाँ पे कोरोला, कैलेक्स, एंड्रोसियम, गाइनोसियम भी, एंड्रोसियम हो सकते हैं। ये गाइनोसियम है, गाइनोसियम के बराबर में, बराबर के नीचे से एंड्रोस, एंड्रोसियम, कोरोला और कैलेक्स निकले हुए होते हैं, उसी को ही बोलते हैं हाइपोगाइनस। अब इनमें मकर ग्लैंड भी पाए जाते हैं। कैलेक्स इनमें चार से पांच होते हैं, स्वतंत्र होती है, कोर छादी होती है। कोर छादी का मतलब क्या होता है? वो एक दूसरे के ऊपर होती है, ऐसे करके ऐसे आ, कोर छादी होती है इस प्रकार से। एक ये कोर, आ, ये कैलेक्स है, वो ये कैलेक्स है और एक ये कैलेक्स है। और एक कैलेक्स होते क्या है? जो हरे रंग के होते हैं उन्हें क्या बोलते हैं? कैलेक्स कहते हैं। पुष्प के जो नीचे जो होते हैं वो हरे रंग के होते हैं, वही क्या कहलाते हैं? कैलेक्स कहलाते हैं। अब बताए कोरोला, कोरोला की संख्या चार से पांच होती है, स्वतंत्र होते हैं, कोर स्पर्शी होती है। कोर स्पर्शी का मतलब क्या होता है कि जैसे कि ये हमारा एक हमारा ये है और एक जस्ट यहाँ पर एक हमारा कोरोला ये है, और ये क्या कर रहा है, एक दूसरे से इनकी कोरे क्या है, स्पर्श कर रहे हैं, इसी को ही बोलते हैं कोर स्पर्शी होते हैं। और कोर छादी भी होते हैं, कभी कभी कोर छादी इस प्रकार से, मतलब एक कोर एक दूसरे के ऊपर चढ़ी हुई होती है तो उसको बोलते हैं कोर छादी। अच्छा, एंड्रोसियम, इनमें एंड्रोसियम की संख्या कोरोला की संख्या का दोगुना होता है। मान लीजिए एंड्रोसियम तुम्हारा कैलेक्स के कोरोला, कोरोला जो कितने हैं, चा, चार है तो उसकी दोगुनी आठ हो गई, अगर कोरोला पांच है तो उसकी दोगुनी दस हो गई। गाइनोसियम, इनमें दो से पांच युक्त अंडपी बनी हुई होती है, युक्त अंडपी साथ में ही होती है, दो या तो दो होंगी या पांच होंगी। ठीक है भाई, इसका अगला पार्ट अभी डिस्कस करते हैं। ठीक है, इसको मैं मिटा देता हूं। हाँ तो भाई हमने जितना पोर्शन रह गया है वो डिस्कस करेंगे। तो भाई हमारे पास में सब उसके बाद में आता है इंडो फ्रूट सीड जो आता है, बीज जो कैसे होते हैं वो होते हैं एंडोस्पर्मिक होते हैं यानी भ्रूणपोषी होते हैं, और नॉन एंडोस्पर्मिक यानी कि अभ्रूणपोषी होते हैं, मतलब भ्रूणपोष नहीं पाया जाता है। फ्रूट कैसे होते हैं? फल बेरी प्रकार का होता है, हेस्पेरिडियम और कैप्सूल प्रकार का होता है। हेस्पेरिडियम का मतलब क्या होता है, जैसे कि संतरे होते हैं ना, संतरों में जैसे खाने बने होते हैं अलग अलग टाइप के, उन वो क्या बोलते हैं, हेस्पेरिडियम कहते हैं। ठीक है, अब हमारे पास में इसका मतलब होता है एक समब्यासी। ये जो आ, आपको दिखाई दे रहा है इसको बोलते हैं एक समब्यासी। एक समब्यासी का मतलब क्या होता है, ऐसे पुष्प जिनको सिर्फ एक ही जगह से काटने पर, सिर्फ एक ही जगह से काटने पर दो समान भागों में कट सकते हैं, तो उसी को ही बोलते हैं एक समब्यासी। अब यदि उसको एक से अधिक प्रकार से काटें, जैसे कि मान लीजिए हमारे पास में एक चीज ऐसे करके दे रखे हैं, ऐसे कोई पुष्प दे रखा है, ठीक है, ऐसे करके, ऐसे करके यदि पुष्प दे रखा है और इसको यदि मैं यहां से काटूं तो ये क्या कर रहा है, ये दोनों समान कैसे हो, एक वो ये दोनों भाग कैसे हैं, एक दूसरे के बराबर है। यदि मैं इसको यहां से काट रहा हूं तो क्या ये एक दूसरे के बराबर है? यदि मैं यहां से काट रहा हूं तो क्या ये एक दूसरे के बराबर है? नहीं। तो इसको बोलते हैं एक समब्यासी। और एक्टिनोमॉर्फिक क्या बोलते हैं? एक्टिनोमॉर्फिक का मतलब होता है कहीं से भी काट लो, दोनों भाग क्या होंगे, एक दूसरे के बराबर होंगे, उसी को बोलते हैं एक्टिनोमॉर्फिक। अब आता है ये, इसका मतलब होता है बाइसेक्सुअल, यानी कि मेल और फीमेल पार्ट एक ही पुष्प में पाए जाते हैं, उसी को ही बोलते हैं बाइसेक्सुअल। कैलेक्स की संख्या मतलब जो हरे होते हैं, कैलेक्स की संख्या चार से पांच होती है, कोरोला की संख्या चार से पांच होती है, कोरोला यानी कि जो कलरफुल भाग होता है उनकी संख्या, एंड्रोसियम आठ से दस होते हैं, गायनोसियम पांच से इनफाइनाइट तक हो सकते हैं। Economic importance, Economic importance में हमारा क्या होता है, इन फूड मटेरियल में, मतलब खाने में सबसे ज्यादा यूज होता है इस चीजों का, ठीक है। तो सबसे पहले है सिट्रस लाइमन। सिट्रस लाइमन यानी कि नींबू। तो नींबू को तो आप जानते हो कि नींबू को निचोड़ के डाला जाता है एकदम खट्टा, ठीक है, तो वो हमारा क्या है, नींबू। अब आता है सिट्रस मैक्सिमा। सिट्रस मैक्सिमा क्या होता है, नींबू से थोड़ा सा बड़ा होता है, उसको बोलते हैं खट्टा। ये खट्टा होता है और बड़ा होता है, मतलब नींबू से कुछ बड़ा होता है, आ, पर लेकिन उसको क्या बोलते हैं, खटरा, खट्टा, जिसको बोलते हैं सिट्रस मैक्सिमा। देखो नींबू का वैज्ञानिक नाम सिट्रस लाइमन है, लाइमन है, और चकोतरा का मतलब क्या होता है, चकोतरा का वैज्ञानिक नाम क्या है, सिट्रस मैक्सिमा। अब सिट्रस रेकुलेट, रेकुलेटा, रेकुलेटा ये एक बहुत ही स्वादिष्ट फल है जिसका हम रस पीते हैं, आ, आ, जिसको बोलते हैं संतरा। तो संतरा हमारा बहुत मोस्ट बढ़िया चीज़ है। अब आने वाले समय में जो अब गर्मियों के दिन होते हैं उसमें सबसे ज़्यादा वही यूज़ होता है, ठीक है। आगे है सिट्रस साइनेसिस। सिट्रस साइनेसिस भी एक ऐसी है, संतरे के समान ही होता है, संतरे के जैसा ही होता है, और वो, वो जो है आ, उसको मौसमी कहते हैं। सिट्रस से बड़ा होता है, मतलब बड़ा लग, सॉरी संतरे से के बराबर ही होता है, उसको मौसमी कहते हैं, पर वो खट्टा होता है। अब है एगिल मार्मो मार्मिलोस। तो जो एगिल मार्मिलोस जो है वो क्या होता है हमारा, आ, जिसको बोलते हैं बेल, ठीक है, क्या बोलते हैं इसको, बेल बोलते हैं। अब बेल क्या होता है, आपने देखा होगा बहुत ही कठोर भाग होता है बेल का, जिससे लगभग अगर किसी को पेचिश हो जाती है तो उसको बेल खाने के लिए दिया जाता है, तो मतलब वो ठीक हो जाता है। ज़्यादातर ज़्यादातर अगर नॉर्मली किसी को पेचिश हो रही है तो उसको बेल ला के दे दें, पका हुआ बेल, और उसको खाने को दे दें, वो ठीक हो जाएगा, मतलब उसका यूज़ होता है। अब एक हमारे यहाँ, हमारे जो इंडिया में एक सबसे बड़ी अवधारणा है, जो सावन के महीने में आ, जब शिव जी की पूजा की जाती है, जब शिव जी का दूसरा ब्याह होता है, तब उसमें जो बेल के पत्ते हैं उनका यूज़ किया जाता है, ठीक है। Thank you so watching my video, all the very best.